नमस्कार वेस्टोन का पड़ल फामिली आज हम कल के लिए प्लान करने वाले 20 अक्टोंबर जो की रहेगा मंडे तो मंडे में हमारा मार्केट जो मतलब पहले ओपन होगा फिर युएस का मार्केट ओपन होगा तो कल का थोड़ा मार्केट में ट्रेंड देखना पड़ेगा क् अससा फिर पिर और नेक्स्ट विग का पूरा-पूरा प्लान करेंगे क्योंकि हम यूएस मार्केट भी वाकल शाम को खुळेगा तो उसे ब्लोग करंडें प्लान करते हैक आ सब्सं... कर सकते हैं तो अभी अगर आप देखोगे तो निफ्टी जो है वह अभी क्लोज हुआ है 24 तूए टू टेंड के आसपस यहाँ पर क्लोज हुआ है यहाँ पर मैंने ग्रीन जोन बड़ा मार्क किया हुआ है क्योंकि अगर वह यह जो हंडेट पॉइंटेट पॉइंटेफोर थ चखासा नीचे रैली देखने को मिल सकता है अभी हम लोग कल का थोड़ा सा प्लान के देखते हैं क्या क्या कर सकते हैं जब तक 24,000 को मार्केट ब्रेक नहीं करता है तब तक मेरे लिए तो मैं अभी बुलिश ट्रेड लेने वाला हुँ क्या क्या और कैसे लेता है देखते ह और उपर जो टार्गेट रहेगा वह लगा 24,580 यह मेरे लिए दूसरा टार्गेट रहेगा उसके बाद अगर मार्केट मतलब जोगर निफ्टी कल अगर फ्लाट अपन होता है और नीचे जाता है तो मैं कुछ भी प्लान नहीं करूंगा मेरे को सेल नहीं करना क्योंकि मैं अभी बता है आपको कि यह 100 points का buying support area क्या होता है जब़ी मार्केट बड़े time frame के support area पे आता है तो छोटा time frame पे क्या होता है मार्केट थोड़ा बुद आपको selling का दीखाएगा फिर अचनक से green candle बनेगा आपको stop loss ले लेगा उसके बाद अगर मार्केट फिर बहुत निचे जा रहा है तो अचनक से green candle आएगा तो क्या होता है अगर कल मार्केट ग्याप डाउन ओपन हो गया और अग्याप डाउन होने के बाद अगर मुझे कुछ बुली सेट अप दिखा तो मैं यहाँ पर बाई करूंगा मेरे लिए फॉर्स टार्गेट रहेगा वो रहेगा यह वाला टार्गेट कल का closing मतलब फ्राइडे का और आगे उपर जो टार्गेट रहेगा रहेगा 24 380 और फिर उपर टार्गेट रहेगा 24 580 तो यह दो टार्गेट रहेगा गेप डाउन नोपन होने के बाद उसके बाद अभी हम लोग gap up का देख लेते हैं, अगर market gap up हो गया और gap up होने के बाद market 380, 24-380 के पास आ गया, तो यहाँ पर मैं short के लिए trade ले सकता हूँ, जो मैंने red red zone मार्क किया, यहाँ पर हम लोग short के लिए trade देख सकते, थोड़ा बहुत selling का, छोट असा stop रहा कि हम लो आवर तक तो हम कुछ भी plan नहीं करेंगे, उसके बाद हम थोड़ा price action देखने के बाद trade करेंगे, तो यह बहुत से important level है, सबसे ज्यादा जो अगर open interest के हिसाब से अगर देखोगे, तो सबसे ज्यादा open interest है, 24,000 के आसपास हमारे के 2,00,000 के आसपास open interest देखने के मिलता है, आपको दिखाता हो, यहाँ पर देखोगे, तो 24,000 के आसपास जो हमें open interest मिल रहा है, वो हमें मिल रहा है, 2,00,000 के आसपास, वो हमें मतलब नीचे के तरफ जो puts राइटर से 2,00,000 यहाँ पर है, और उपर के तरफ अगर देखोगे, तो 24,500, जो यह जो है, बतलब यह 500,00 का प्रबबली अगर देख, ठीक से देखोगे, तो add the money पे भी क्या होए, ट्राडल बहुत ज्यादा सेल होए, यहाँ पर देखोगे, तो 1,00,000 का सेलिंग यहाँ पर होए, 1,00,000 का सेलिंग यहाँ पर होए, तो कल मार्केट फ्लाट ओपन हो सकता है, फ्लाट ओपन होने के बा पर देख लेंगे, पर पर देख के पहले हम लोग चार्ट देख लेए, उसके बाद हम फिर open interest के हिसाब से भी हम लोग उसको देख लेंगे, अब एगर ध्यान से देख होगे, तो बैंक निफ्लाट में जो हे, सपोट एरे के आसपास हमें एक double-bottom फॉर्म होए, और double-bottom कसे चायोंवर्न करें की तो किसी को नहीं पता है यह ओस़ grouped sentiment प्रेडिक्शन करोर्ट कर सकते के कि कल क्ययों श्कता है यैसे हम लोग हमारे लिए साइडवेज भी जा सकता है अब फिर हमें प्लान का अपि करना है हमें ट्रेड क्या करना है तो ट्रेड अगर हम लोग देखेंगे अगर कल मार्केट फ्लाट ओपन होने के बाद 21,000 को ब्रेक करता है ऐसा तो हम उपर की तरफ टार्गेट लेंगे उपर तो हमारा नेक्स टार्गेट रहेगा 51,600 और उसके उपर रहेगा 51,800 तो यह हमारे लिए बुलिश के साइड के टार्गेट रहेंगे देखते है कल सुभी मार्केट में कैसे ओपन होता है गिफ्ट निफ्ट अगर है सब कुछ हम थोड़ा ग्लोबली देख लेंगे क्या होता है क्या तो बहुत लुद लाइव ट्रेडिंग करेंगे तो लाइव ट्रेडिंग पे भी आप लोग जूड जाना अभी अगर कल मार्केट फ्लाट ओपन होता है और फ्लाट ओपन होने के बाद इसको अगर ब्रेक करता है तो थोड़ा बुद स्कैल्प कर सकती है वाले टार्गेट अगर मार्केट कर फ्लाट ओपन होने के बाद यह अगर मार्केट ब्रेक करता है तो हमारे नीचे के तरफ जो नंबर खुलेगा वो खुलेगा पच्छा सजार का जो राउंड नंबर रहेगा यह बहुत इंपोर्टन सपोट है बहुत साइकोलोजिकली भी नंबर है और यह अगर मार्केट अपन होने के बाद मार्केट 51-300 के आसपास आता है तो यहाँ पर मैं सेलिंग के लिए प्लान करूंगा डबल बॉटम और फिर कुछ जैसे कुछ कैंडल मुझे मिला सेलिंग करने का तो हम लोग यहाँ पर सेल कर सकते हैं यह जो रेड एरिया मेंने मार्क य और अगर मार्केट नीचे यहाँ पर यहाँ पर कुछ बाईइंग के लिए प्लान दिखता है तो हम लोग फिर से आप है बाई कर सकते हैं प्लाई सेज इतना लाइव में प्रबबले हम लोग इसे प्लान के वापर हम लोग ट्रेड करेंगे डेखते कर लायू में क्या होता बैंक निफ्टी का भी आपको समुझ में आगा यह और यह दो लेवल के बीच में हमें कुछ नहीं करना लेवल्स का स्क्रीन शॉट में टेलिग्राम चैनल पर डाल दूँगा और टेलिग्रम चैनल पर में सुबह ट्रेड बीड डाल दूँगा आपको अगर जॉइन करना है तो टेलिग्राम चैनल का लिंक नीचे दिया है उसके उपर क्लिक करके आप टेलिग्राम चैनल को जॉइन कर सकते लाइव में आपको मार्केट के आपडेट्स वहाँ पर मिल जाएंगे स्विंट्रेड भी में वहाँ पर मेरे शेर्स करते रहेता हूँ ये इसके उपर्एंटयो uważन के ऋपर हमारे लिए बूलिष रहेगा गा ऐसके नीचे माले ब्रि अंपर की तरब आप फिफ्टी ऊंकल धी लिए रिलिएंड्रेट्यام मेले नियरिस शपोट है आस्वह रेजिस्टेंस है और उसक्के ऊपर रहे गाँ यह तंडे अलाइक्ण यहां पर अगर आप लोग देखोगे तो निफ्टी बैंक निफ्टी में जो हुए अगर देखोगे तो बैंक एक्स का पूरा ही थोड़ा अलग सीने बैंक एक्स में जो उपर की जो यह इंपोर्टन जो लेवल है वह है 58,130 और नीचे जो लेवल है वह है 57,580 यह दो हमरे लिए sideways एरिया है market का तो अगर इसके बीच में अगर कुछ बैंक एक्स रहता है तो हम लोग sideways ही ट्रेड का प्लान करेंगे अगर इसको ब्रेक करता है 51,130 को ब्रेक करता है तो हमरे लिए target रहेगा 58,600 यह हमरे लिए target रहेगा उपर की तरफ हमरे target रहेगा अगर प्लाइब के लिए के लिए प्लाइब करूँगा क्योंकि मार्केट नहीं लेते हुए मार्केट ने इसको ब्रिक किया तो हमारे लिए नीचे की तरफ रहेगा 57000 डाउंड नंबर जो है हो रहेगा तो बैंक एक्स का तो यही सिंपल सा प्लान है वाट अपन होने के बाद मुझे नहीं लगता कल गाप अपर गाप डान हो सकता है बट फिर भी अगर अगर मार्केट गाप अपन होगया तो यह जो उपर के दरफ जॉप को लेवल दीख रहे है 58600 वहाँ पर हमें सेलिंग करना है मार्केट गाप अपन होन यहां पर बाइंग किया हुआ है वो सब लोग ट्राप हो जाएंगे और मार्केट में अच्छा कासा नीचे की तरह प्रयाली देखने को मिल सकता है तो याद रखना अगर मार्केट गाप डाउन ओपन होने के बाद 5750 को ब्रेक करता है ते भी हम लोग यही रहेगा हमारा कल का प्लान मैंने तीनों आपको बता दिया निफ्टी बैंक एक्स का हम तीनों का हमने प्लान कर लिया है देखते कल क्या क्या होता है क्या नहीं होता है खल सुबह में लाइव ट्रेडिंग करने वाला हो आप खुछ भी आप सब लोग वहाँ पर जॉइन हो जाना सुबह सुबह टेलीग्राम पर लिंक आ जाएगी आप वहाँ से भी आप जॉइन कर सकते हैं यह सारे के सारे लेवल के स्क्रीन जाले बाइब बाइब टेक्या